हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे कक्षा सेकंड की वर्कशीट नंबर है 108, जो कि 11 नवंबर 2021 की वर्कशीट है और आज का विषय है बच्चों हिन्दी। और आने वाले हैं हमारी हिन्दी की किताब रिमझिम से पाठ बुलबुल। तो बच्चों सबसे पहले आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे, यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपना सेक्शन ए बी सी जो भी आपका सेक्शन है वो लिखेंगे, ठीक है। तो चलिए इस वर्कशीट को शुरू करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों, हम सब ने मिलकर पाठ बुलबुल पढ़ा था। आइए आज पाठ से कुछ और बातें सीखते हैं। तो देखिए, पहला प्रश्न है, पाठ में हमने पढ़ा कि बुलबुल छोटे पौधों की पतली जड़ों और सूखी हुई घास की मदद से अपना घोंसला बुनती है। यहाँ बुनना किसी काम को दर्शाता है, यानी कि कोई काम किया जा रहा है। ऐसे शब्द जिनसे किसी काम के होने का पता लगता है उन्हें हम क्रिया कहते हैं। इसी तरह नीचे चित्रों में लोग कुछ काम कर रहे हैं, उन्हें देखकर बीच में दिए गए उचित क्रिया शब्द से मिलाइए। तो बच्चों, वो सारे शब्द जो दिखाते हैं कि कोई काम किया जा रहा है, जैसे लिखना, पढ़ना, पढ़ाना, खेलना, कूदना, ये सारी चीज़ें क्रिया शब्द हैं, ठीक है। तो हमें नीचे कुछ क्रिया शब्द दे रखे हैं और हमें देखना है कि ये क्रिया शब्द कहाँ किया जा रहा है। जैसे पहला है खाना, और खाना कहाँ है? यहाँ पे बच्चा खाना खा रहा है। नहाना, तो हम देखेंगे यहाँ पे बच्चा नहा रहा है। उसके बाद है पढ़ना, तो देखो इस चित्र में सारे बच्चे पढ़ रहे हैं। उसके बाद अगला है कूदना, तो यहाँ पे सारे बच्चे कूद रहे हैं। फिर है सोना, तो यहाँ पे ये बच्चा सो रहा है। उसके बाद है भीगना, तो देखो यहाँ पे बारिश आ रही है और ये सारे बच्चे भीग रहे हैं, ठीक है बच्चों। तो पहला प्रश्न तो हमने हल कर लिया। अगले में हमें कहा हुआ है कि इस चित्र को ध्यान से देखो, यहाँ पे कुछ लोग हमें दिख रहे हैं। ये एक लड़का है, ये लड़की है, ये उसके पापा हो सकते हैं और ये उसकी मम्मी हो सकती हैं। तो हमें बताना है कि ये आपस में क्या बातें कर रहे हैं और इनकी बातचीत को आप ज़ोर ज़ोर से बोलेंगे और फिर अपनी कॉपी में लिखेंगे, ठीक है बच्चों। तो चलिए देखते हैं कि ये क्या बातें कर रहे हैं। तो बच्चों देखो, ये लड़का बोलता है पापा आ गए, तो लड़की बोलती है पापा आप हमारे लिए क्या लाए? तो पापा जी बोलते हैं मेरे लिए पानी लाओ फिर दिखाता हूँ। तो ये है इनकी आपस की बातचीत जो आप अपनी कॉपी में लिख लेंगे, ठीक है बच्चों।
इसके बाद बच्चों, आपके पेरेंट्स के लिए यहाँ पे सुझाव है कि बच्चों द्वारा पूरे दिन में किए गए कार्यों के बारे में बात कर सकते हैं। तो बच्चों, आपको कार्यपत्रिका मज़ेदार लगी ना? अब बताइए कि आज आपने क्या नया सीखा। और बच्चों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.